डेप्यूटी चेयरमैन सर, मेरा सब्जेक्ट है महिला आरक्षण विधेयक को भारतीय संसद में जल्द से जल्द पारित किया जाए। मैं सरकार से दरखास्त करता हूं कि महिला आरक्षण विधेयक को भारतीय संसद में जल्द से जल्द पारित किया जाए। महिला आरक्षण विधेयक का पारित होना देश के 66 करोड़ महिलाओं के सशक्तिकरण की दिशा में एक ऐतिहासिक कदम होगा, वो भी तब जब भारत अपनी आजादी के 75 साल और आजादी का अमृत महोत्सव मना रहा है और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर G20 की अध्यक्षता कर रहा है। महिला आरक्षण विधेयक को पारित कर भारत विश्व के सामने एक नया कीर्तिमान स्थापित कर सकता है। लोकसभा और विधानसभाओं में महिलाओं के लिए 33% आरक्षण उनको नेतृत्व के नए अवसर देगा और भारत को विश्व का सर्वश्रेष्ठ राष्ट्र बनने में कारगर सिद्ध होगा। मेरे नेता माननीय मुख्यमंत्री श्री naveen patnaik और मेरी पार्टी बीजू जनता दल महिला आरक्षण विधेयक को संसद में पारित करने के लिए कई सालों से मांग कर रहे हैं। 2018 में श्री naveen patnaik जी ने 22 राजनीतिक दलों को बीजू जनता दल के प्रतिनिधिमंडल भेजे और इस विधेयक को संसद में पारित करने के लिए समर्थन मांगा। कई राजनीतिक दलों ने इस मुहिम को समर्थन भी दिया। 2019 लोकसभा चुनावों में श्री naveen patnaik जी ने 33% लोकसभा सीटों पर महिला प्रत्याशियों को टिकट दी और उनमें से कई आज लोकसभा में सदस्य हैं। मान्यवर, मैं विनम्रता के साथ फिर से अपनी मांग को दोहराता हूं कि महिला आरक्षण विधेयक को भारतीय संसद में जल्द से जल्द लाया जाए।